Hello working moms, hello everyone. आज मैं हेल्दी रेसिपी लेके आई हूँ कि मूली से किस तरीके से आप Paratha बन बना सकते हैं और इसी डो से आप रोटी भी बना सकते हैं और पूड़ी भी सेक सकते हैं। तो चलिए इसकी रेसिपी देख लेते हैं। तो हेल्दी Paratha बनाने के लिए मैंने दो मूली ली हैं, इनको पहले पील कर लिया, वॉश कर लिया, उसके बाद कद्दूकस किया है, ग्रेट किया है, ओके। और यहाँ पे धनिया पत्ती है, एक चम्मच अजवाइन है, एक चम्मच धनिया पाउडर है, दो पिंच हल्दी, दो पिंच लाल मिर्च पाउडर, दो पिंच हींग और हरी मिर्ची है, दो हरी मिर्ची। इतना मसाला मैं ले रही हूँ। आप चाहो तो इसमें थोड़ा सा जिंजर भी डाल सकते हो। अब ये क्या हम आटे में गूँथने वाले हैं ना, इसलिए इसमें मूली में पानी है तो मैं पानी अलग नहीं कर रही हूँ। लेकिन अगर हम स्टफ़ वाला Paratha बनाते हैं तो इसका मूली का पानी पूरा निचोड़ लेते हैं, फिर इसके बाद हम आटे में इसको स्टफिंग करके बेलते हैं। उसकी रेसिपी भी मैं बाद में शेयर कर दूँगी, लेकिन अभी इस आज मैं डिफरेंट टाइप से बताने वाली हूँ कि किस तरीके से हम इसको आटे में ही गूँथ के Paratha बनाते हैं। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब अभी आपको यहाँ पे पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मूली में इतना पानी है, पहले उसी से आटा गूँथ लीजिए। अगर हमको लगता है बाद में तो हम थोड़ा सा और डाल लेंगे। गाइज़ अगर आप लोग नए हैं मेरे चैनल पे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बटन को क्लिक कर लीजिए ताकि आपको मेरे सारे न्यू वीडियोस मिलते रहें। working moms के लिए रेसिपीज़ और बच्चों को घर पे कैसे पढ़ाना है वीडियो शेयर करती रहती हूँ। आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। तो पानी देख सकते हो मैंने बहुत ही कम डाला है, थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है, क्योंकि डो जो बनाना है मीडियम कंसिस्टेंसी रखनी है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं लगाना है। सॉफ्ट लगा लोगे तो आप Paratha नहीं बेल पाओगे। तो आप देख सकते हो इतना ही मीन्स इसकी कंसिस्टेंसी रखनी है। तो पानी मैंने एक गिलास लिया था तो बहुत ही कम पानी लगा है, मैं आपको दिखाती हूँ। फिर आप इस डो को अगर आप चाहो तो पाँच से दस मिनट सेट करने के लिए रख सकते हो। देखिए पानी यहाँ पे बहुत ही कम लगा है, अप्रॉक्स चार से पाँच चम्मच पानी ही लगा होगा। तो ये डो तैयार हो गया है। अब हम बस छोटी छोटी लोई बना लेंगे और Paratha अपने अकॉर्डिंग बेल लेंगे। आप Paratha आप चाहो तो सर्कल जैसा बना लीजिए, अदरवाइज़ ट्रायंगल जैसा बना लीजिए, जो शेप आपको पसंद हो। तो थोड़ा सा हम आटा लगा लेंगे। आटा लगाने के बाद हम इसको बेल लेंगे। तो मैं यहाँ पे सर्कल वाला शेप ही बनाने वाली हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो जैसा आपको शेप बनाना है। तो गाइज़ आप लोग अगर नए हैं मेरे चैनल पे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, नोटिफिकेशन बटन को क्लिक कर लीजिए ताकि आपको मेरे सारे न्यू वीडियोस मिलते रहें। working moms के लिए इजी रेसिपीज़ और जो कि बच्चे भी खा सकें और घर पे सारी फैमिली खा सके और बच्चों को घर पे कैसे बढ़ाना है बिना एक्स्ट्रा टाइम दिए ये ये वीडियो शेयर करती रहती हूँ। आप मेरे इस चैनल पे देख सकते हो, क्योंकि मैं भी वर्किंग हूँ, मुझे पता है कि लिटिल डिफ़िकल्ट होता है एक साथ तो कुकिंग एंड बच्चों को मैनेज करना और ऑफिस का काम, तो इसलिए मैं वीडियो शेयर करती हूँ, हो सकता है आपको ये हेल्प कर सके। तो देखिए तवे पे मैंने घी अप्लाई कर लिया है, क्योंकि पहली बार मतलब हम पहला Paratha डाल रहे हैं ना तो वो चिपक सकता है, इसलिए थोड़ा सा घी लगा लीजिए। नेक्स्ट टाइम से लगाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आप नेक्स्ट टाइम से घी मत लगाइए, मतलब सेकंड पराठे में। तो इसको हम थोड़ा मतलब मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसको फ्राई पकाते हैं। इसको पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है पराठे को पकने में। बहुत अच्छे से आपको पकाना है। दोनों साइड देखिए कलर चेंज हो गया है, मैंने इसको पलटा दिया है। दोनों साइड घी लगा लूँगी। आप चाहो तो बटर से बना सकते हो या फिर ऑयल से बना सकते हो। मैं यहाँ पे घी लगा रही हूँ। घी बहुत हेल्दी होता है, घी खाना चाहिए, ये गुड फैट होता है, बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो मैंने घी लगा दिया है। बच्चों को ये रेसिपी बहुत पसंद आती है, तो आप बच्चों के लिए अगर बना रहे हो तो एक टिप्स ये कि थोड़ी मिर्ची कम रख लीजिए ताकि बच्चे ईज़िली खा सकें, है ना, ऐसा कर सकते हैं। तो अगर हम इस तरीके से चम्मच से प्रेस करते हुए अगर Paratha सेकते हैं ना तो Paratha बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। आप ये ट्राई करके देख लीजिएगा। अगर ऐसे प्रेस करके आप Paratha सेक रहे हो ना तो पर, Paratha बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनता है, तो वो बहुत अच्छा लगता है बाय टेस्ट एंड मीन्स देखने में भी। देखिए यहाँ पे Paratha बन के तैयार हो गया है। इसी तरीके से मैं सारे पराठेज बना लूँगी और बस हेल्दी और, और टेस्टी पराठों का एंजॉय करूँगी। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होते हैं। अगर आप वेट लॉस के लिए कोई रेसिपी देख रहे हैं तो इसको ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि इसमें वेट लॉस भी हो जाएगा और हेल्दी भी है, सारे न्यूट्रिशन, विटामिन, मिनरल सब आपको मिल जाएगा। तो आप ये रेसिपी घर पे ज़रूर ट्राई करिए। ट्राई करने के बाद अच्छी लगे तो मुझे कमेंट करके बताइए। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए guys. Thank you, take care, bye bye. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।